Hey guys, welcome to the class 24। जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह 8 बजे मंडे टू सैटरडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पे हम लोग कवर करते हैं इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। जैसा कि आपको मालूम है कि डेली सुबह 5 बजे जो है वो कई सारे ई न्यूज़पेपर है जो कि आते हैं और इन, इन सारे ई न्यूज़पेपर में से मैं कई सारे ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आप लोगों के लिए लेके आता हूँ। ये सारे टॉपिक आपके इंडिया के सभी एग्जाम के लिए, साथ में आपकी डे टू डे नॉलेज के लिए। अगर आप कहीं पर ग्रुप डिस्कशन कर रहे हैं, अगर आपको कहीं पर इंटरव्यू देना है, तो सब जगह पे ये सारे टॉपिक है जो कि आपके बहुत काम के हैं। और यकीन मानिए, अगर आप 2 4 6 महीने अगर आप इसको रेगुलर देखेंगे तो आपको खुद को समझ में आएगा कि पहले आपकी नॉलेज का लेवल क्या था और अब आपके नॉलेज का लेवल है जो कि क्या हो चुका है। ऑलराइट, तो उम्मीद करता हूं कि आप इसे रेगुलर देखते रहेंगे, रेगुलर शेयर करेंगे, सो that और भी बच्चे हैं जो कि अच्छी प्रिपरेशन कर सके और, और को भी आपके होने से जो है वो बेनिफिट हो। ऑलराइट, तो स्टार्ट करते हैं। और अगर मैं आज सैटरडे की बात करूं तो सैटरडे भी कई सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं न्यूज़पेपर में, जैसे कि the Hindu में आपको 3 आर्टिकल देखने को मिलेंगे, Indian express में आपको 3 आर्टिकल मिलेंगे, साथ में PIB, PRS और बाकी सारे न्यूज़पेपर में से आपको 5 आर्टिकल मिलेंगे। तो नियर बाय 11 के आसपास टोटल आर्टिकल है, सैटरडे है और 10-11 के आसपास आर्टिकल हम लोग कवर करने वाले हैं। सबसे पहले अगर आपको इंडिया में किसी भी एग्जाम की तैयारी करनी है, करंट अफेयर अगर आपको क्रैक करना है तो मेरा करंट अफेयर का कोर्स आपको क्लास 24 पे मिल जाएगा। एक साल से भी ज्यादा का करंट अफेयर मैं करवा रहा हूँ। साथ में सीजीएल, एसएससी के सारे बैचेस क्लास 24 पे अवेलेबल है, केवीएस का बैच अवेलेबल है। साइंस आपका एएलपी का एग्जाम आ रहा है, उसके लिए साइंस और बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग ये दोनों कोर्सेज भी हैं। राजस्थान में ईओआरओ भी आपके लिए अवेलेबल है। तो आप जेआरएफ अड्डा एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं यूजीसी नेट, सेट और असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। ऑलराइट, आपको क्लास 24 ऐप डाउनलोड करनी है, प्रिपरेशन में जाना है, यहाँ पे आपको सारे एग्जाम है जो कि अवेलेबल हो जाएंगे। ओके, देखते हैं आज का कोट ऑफ द डे क्या है। Happiness is not something readymade, it comes from your own action. तो देखो, हैप्पीनेस कभी भी कोई किसी को ऐसे नहीं मिलती है, ये आपके एक्शन के ऊपर डिपेंड करती है। जैसे आपके एक्शन होते हैं उसी के ही कुछ रिपरकशंस होते हैं, उसी के ही कुछ कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, जिसकी वजह से या तो आप गुस्सा करोगे या फिर आपको खुशी मिलेगी, है ना। आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं। मैंने अभी कुछ टाइम पहले जब विंटर स्टार्ट हुए थे तो आ, अपना एक स्टूडेंट है ईशान, उसने मुझे कई जयपुर में ही उसने मुझे कई सारे आ, कंबल दिए थे डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, because smile for all की एक ड्राइव थी जहाँ पे हर साल क्या होता है कि स्माइल फॉर ऑल के थ्रू हर शहर के अंदर जो भी अपने ऐसे कपड़े होते हैं जो कि विंटर्स में हमारे पुराने हो चुके होते हैं, हम लोग काम में नहीं ले रहे होते हैं, तो उसको हम लोग शहर में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं उन लोगों को जो कि रोड साइड पर सो रहे होते हैं, जिनको ज़रूरत होती है, है ना। तो ये एक्सरसाइज पिछले 2-3 साल से है जो कि हमेशा करते हुए आते हैं। तो उसने मुझे दिए और मैंने गाड़ी के पीछे रखे। सुबह के टाइम पे मैं कहीं से आ रहा था, मैंने कई लोगों को देखा कि उनके पास एक कंबल है और टेम्परेचर बहुत लो है। जब मैंने उनको जाके दिया ना, यकीन मानो वो जो उनका चेहरा होता है, जो वो ग्रैटिट्यूड फी, फील करते हैं टुवर्ड्स you, unimaginable, मतलब इट मेड माई डे। ऐसा होता है ना कि शुरुआत के अंदर अगर आपको इतना अच्छा चेहरा सुबह सुबह मुस्कुराता हुआ कोई मिल जाता है ना, तो इट मेड योर डे। तो ऐसे मुझे कई लोग हैं जो कि मिले जब मैं वो डिस्ट्रीब्यूट कर रहा था। तो आपके पास में भी बहुत कुछ है, आपके पास में नॉलेज है, आपके पास में पढ़ाने का स्किल है, आपके पास में आपने इतना सारा पढ़ा है, तो अगर आप इसका थोड़ा भी पार्ट किसी बच्चे को दे दोगे ना, अगर जिसको ज़रूरत है एजुकेशन की, शिक्षा की, या फिर कुछ भी ऐसी चीज़ जो आपके काम नहीं आ रही हो किसी और की, यकीन मानिए हैप्पीनेस वहीं से मिल जाएगी। It will not cost anything, लेकिन आपका जो दिन की शुरुआत होगी या जो डे का एंड होगा, जब भी आप आ, है ना, वो बहुत ही अमेजिंग होगा। तो ये छोटे छोटे से एक्शन होते हैं जो कि आपकी ज़िंदगी में वैल्यू ऐड करते हैं, आपको हैप्पीनेस देते हैं, है ना। दुनिया पूरी एक ही तरफ भागती है, सबको लगता है पैसा कमा लो खुशी आ जाएगी। This is not a solution, alright, this is not a solution. Okay, चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं आज के फ्रंट पेज पे क्या है। तो आज के फ्रंट पेज की बात करें तो सबसे पहले तो इंडस वाटर ट्रीटी के बारे में बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन है, पूरा डिटेल में इसके बारे में बात करेंगे कि इंडिया ने जो है नोटिस दिया है पाकिस्तान को, ताकि हम 1960 की जो इंडस वाटर ट्रीटी है उसको क्या कर सके, अमेंडमेंट कर सके। अमेंडमेंट का मतलब होता है बदलाव कर सके, है ना, जानेंगे इसके बारे में। यहाँ पे भारत जोड़ो यात्रा को लेकर है, थोड़ा बहुत 16 किलोमीटर का डिस्टेंस था, लेकिन सिक्योरिटी ब्रीच की वजह से बुलेट प्रूफ गाड़ी के अंदर है, जो कि राहुल गांधी ने पूरा किया। यहाँ में सुप्रीम कोर्ट आम आदमी पार्टी की जो एप्लीकेशन थी जिसमें मेयर के इलेक्शन को लेकर था, वो अगले वीक है जो कि सुनेगा। यहाँ पे जो बीबीसी की मूवी थी वो अंबेडकर यूनिवर्सिटी, डीयू, बहुत जगह पे और जगह पे चलाई गई। यहाँ पे गो फर्स्ट के ऊपर फाइन लगा दिया गया क्योंकि इस एयरलाइंस ने कई सारे यात्रियों को छोड़ के ही चले गई। 50 से 55 लोग हैं जो कि बेंगलुरु एयरपोर्ट पे छोड़ के चले गए। 10 लाख रुपए का फाइन है जो कि लगा दिया गया। मतलब इनप्रॉपर कम्युनिकेशन का गैप था, फ्लाइट का टाइमिंग कुछ और था, उससे पहले ये जो कि इन्होंने उड़ा दिया। ठीक है, चलिए इसके अलावा यहाँ पे सेंसेक्स में दोस्तों कल डिप देखने को मिला क्योंकि अडानी ग्रुप जो है वो डाउन कर गया। तो अडानी ग्रुप के डाउन करने की वजह से जिन जिन बैंकों का पैसा अडानी ग्रुप में था या जिन जिन कंपनीज ने अडानी ग्रुप में इन्वेस्ट कर रखा था उनका भी डाउनफॉल देखने को मिला, जैसे कि एलआईसी, इसके बारे में भी डिटेल में बाद में बात करेंगे। यहाँ पे सानिया मिर्जा का दोस्तों कल लास्ट मैच था ऑस्ट्रेलियन ओपन के अंदर, अभी इन्होंने करियर को जो है वो गुड बाय कर दिया है। बहुत ही अमेजिंग है जो कि इनका करियर रहा, इसके बारे में भी बीच के न्यूज़पेपर में बात करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों तमिलनाडु ओल्डेस्ट लैंग्वेज है, मोदी जी ने यहाँ पे तमिलनाडु के अंदर एक लेक्चर, दिल्ली के अंदर लैंग्वेजेस को लेकर है जो कि एक लेक्चर दिया। तो ये पूरा फ्रंट पेज है, हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वो ये वाले न्यूज बात करेंगे। आप देख सकते हो इंडस वाटर ट्रीटी, देखो भाई छह रिवर के बारे में यहाँ पे चर्चा करी गई है। क्या होता है कि आ, कोई भी रिवर जो होती है ना, उसको कोई भी इंडिविजुअली कोई कंट्री है जो कि उसके पानी को यूज नहीं कर सकता, समझ गए मेरी बात। तो जहां जहां से वो बह रही है उन सबके ऊपर है जो कि उसका अधिकार होता है, ऐसा माना जाता है जनरली। ऑलराइट, तो जैसे कि चाइना से दोस्तों है ना हमारे इंडस रिवर आती है, सतलज आती है, तो हम लोग वैसे चाइना भी नहीं रोक सकता, हमारे पानी यहीं पे रोक दे, ऐसा नहीं कर सकता, उसको भी शेयर करना पड़ेगा। उसी प्रकार से हमें भी शेयर करना पड़ता है। तो क्या है कि ऊपर की जो तीन रिवर और नीचे की जो तीन रिवर, इस तरीके से डिवीजन कर रखा है। 1960 के अंदर अयूब जी और नेहरू जी के बीच में ये ट्रीटी है जो कि हुई थी। तो ऊपर की तीन रिवर यानी कि इंडस, झेलम और चिनाब, इन तीन का जो पानी है वो तो मिलेगा पाकिस्तान को, ये तीन रिवर का जो पानी है वो पाकिस्तान यूज कर सकता है।
और नीचे का तीन यानी कि रवि, ब्यास और सतलज, ये जो तीन है इसका पानी जो है वो मेजरली इंडिया यूज करेगा। ऐसा नहीं है कि भाई इस वाले को पाकिस्तान यूज नहीं कर सकता और इस वाले का इंडिया यूज नहीं कर सकता, कर सकता है, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ वाटर है जो कि ईस्टर्न वाले को पाकिस्तान और वेस्टर्न वाले को इंडिया, इस तरीके से है जो कि डिफाइन किया गया है। वेस्टर्न और ईस्टर्न इस तरीके से डिफाइन किया गया है, ठीक है। तो आप ये नदियां देख सकते हो, छह नदियों के बारे में पूरी बात करी गई है। इंडस है, झेलम है, चेनाब है, रवि है और ब्यास है और सतलज है। ऑलराइट, तो यहाँ पे दो नदी जो मेजर है वो चाइना के तिब्बत से जो है वो देखने को मिलती है, एक तो सतलज आपको और एक आपको इंडस। ऑलराइट, ठीक है, झेलम आपकी श्रीनगर से हो गई और बाकी आपके हिमाचल प्रदेश में आपको देखने को मिलती है, वहां से स्टार्ट होती है। तो ये छह नदियों का यहाँ पे पूरा का पूरा मैटर है और इनके पानी को डिवाइड किया गया इंडस वाटर ट्रीटी के माध्यम से। ये ट्रीटी 19 सितंबर 1960 को करी गई थी। इसके अंदर जो नेगोशिएटर था वो वर्ल्ड बैंक था, वर्ल्ड बैंक के द्वारा इसको नेगोशिएट है जो कि किया गया था। और आप देख सकते हो 80 साल हो चुके हैं अभी तक दोनों देश जो कि इसको फॉलो करते हैं। तो ये एक ऐसी ट्रीटी है जिसको दोनों देश हमेशा से फॉलो करते हुए आए हैं, है ना। चलिए, पार्टीशन के बाद में जो इंडस वाटर का जो ये पूरा सिस्टम है, जिसको हम लोग इंडस वाटर सिस्टम कहते हैं, ये कट हो गया था, ओके, जिसकी वजह से ये इश्यू है जो कि आया था। अब देखो वेस्टर्न ट्रिब्यूटरीज की बात करें तो ये ऊपर की जो तीन नदियां हैं ये तो है वेस्टर्न ट्रिब्यूटरीज, एक तो इंडस हो गया, झेलम हो गई, चिनाब हो गई, है ना। इंडिया के ऊपर भी इसके ऊपर राइट है, लेकिन लिमिटेड राइट्स है हमारे पास में, मेजरली पानी इसका पाकिस्तान यूज करेगा। और ये इंडस रिवर जो है ना, यही पाकिस्तान की दोस्तों लाइफलाइन मानी जाती है। यहाँ पे जो एग्रीकल्चर होता है वो 60% एग्रीकल्चर इसी के ऊपर डिपेंड करता है। अगर ये नदी नहीं हो या इसका पानी नहीं हो तो पाकिस्तान वैसे सर्वाइव करना बहुत मुश्किल है, इसीलिए इसको अलाउ है जो कि किया जाता है। Certain irrigation project, power plant, limited storage, domestic और नॉन कंजप्टिव यूज, ये सारे इसके अंदर सब्जेक्ट होते हैं जिसके अंदर कई सारे बार्गेनिंग होती है। उसी प्रकार से ईस्टर्न रिवर सिस्टम है जिसमें आपका सतलज हो गया, ब्यास हो गया और रवि हो गया, तीन नदी हो गया। इन तीनों के जो एक्सक्लूसिव राइट्स है वो हमारे पास में है, समझ गए मेरी बात। इसी के प्रकार से इंडस वाटर कमीशन जो है वो हर पांच साल में बनाया जाता है, जो कि इंस्पेक्शन करता है सारी रिवर के ऊपर, है ना, पूरा इंस्पेक्शन है जो कि इसका होता है, मतलब समझ गए। तो रेगुलर ये एक्सरसाइज है जो कि कंडक्ट करवाई जाती है। अब देखो यहां का अगर मैं ईस्टर्न रिवर की बात करूं, यानी कि जो नीचे वाली तीन रिवर है, है ना, उसका 11 क्यूबिक किलोमीटर का एनुअल फ्लो है जो कि देखने को मिलता है बिफोर एंटरिंग पाकिस्तान। और हमारे पास पूरे राइट है इसके, हम लोग जो पानी छोड़ेंगे वही पाकिस्तान है जो कि नीचे वाली रिवर का काम में ले सकता है, जो कि बहुत ही मिनिमलिस्टिक होता है। पॉलिटिशियंस बोलते हैं बहुत ज्यादा होता है, लेकिन अकॉर्डिंग टू द डेटा ज्यादा नहीं होता, मिनिमलिस्टिक ही होता है, ठीक है। बाकी बात करें वेस्टर्न रिवर्स का, जो ऊपर वाली है इसमें देखोगे आप 232 क्यूबिक है ना, आ, किलोमीटर स्क्वायर किलोमीटर का जो एनुअल फ्लो है वो देखने को मिलता है, जिसमें से 62 हम यूज करते हैं और 170 पाकिस्तान यूज करता है। तो इसमें मेजरली आप देख सकते हो थ्री एक्स है जो कि पाकिस्तान के पास में चला जाता है। किशन गंगा एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है जो कि झेलम की ट्रिब्यूटरी पे हमने बना रखा है। और ये और एक और है रेटल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। इन दो प्रोजेक्ट को लेकर पाकिस्तान को प्रॉब्लम होती है क्योंकि हमने वैसे क्या जो हमारी ऊपर वाली नदियां है ना यहाँ पे बना रखा है, तो अकॉर्डिंग टू द पैक्ट हम बना सकते हैं, हम लिमिटेड यूज कर सकते हैं, लेकिन वही वाली बात है कि बस है ना कुछ भी बात के ऊपर जो है वो करना है। उनको ये डर लगा रहता है कि यार ये मैक्सिमम पानी वहां से यूज नहीं कर ले, रोक नहीं दे, इसकी वजह से वो कोई भी हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट होता है तो उसके ऊपर स्टे लगाने की या फिर आ, उसके ऊपर नेगोशिएट करने की कोशिश करते हैं। तो हम लोगों ने ये जो प्रोजेक्ट है वो बना रखे हैं, उसके ऊपर हम लोग ऑलरेडी काम है जो कि कर रहे हैं। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो हमने क्या है पाकिस्तान को नोटिस भेजा है और हम चाहते हैं कि 1960 का जो इंडस का जो पैक्ट था उसमें चेंज करें। और इस्लामाबाद भी दोस्तों कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन जो है कहां पर है, हेग के अंदर। हेग कहां पर है, नीदरलैंड के अंदर है ना, वहां पे पहुंच गया था। उसने दो हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट को लेकर कंसर्न जारी किया था, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूं, एक तो रेटल प्रोजेक्ट है, एक अपना किशन गंगा है जो कि किशन गंगा नदी के ऊपर ही है, समझ गए, इन दोनों के ऊपर है जो कि ये गया था हेग के अंदर। अभी उसके ऊपर वहां पे चर्चा होगी, वहां पे तो अभी पहली हेयरिंग हुई है, अभी और भी हेयरिंग्स होगी, उसके बाद में डिस्कशंस होगा। लेकिन हम लोग ये चाहते हैं कि ये 80 साल पहले का पैक्ट है, अब 80 साल पहले की सिचुएशन और आज की सिचुएशन में बहुत अंतर आ चुका है। तो हम चाहते हैं कि इस प्रोजेक्ट के अंदर, इस ट्रीटी के अंदर अमेंडमेंट हो। तो इंडिया का जो कंसर्न है वो भी जायज है, है ना। अब देखते हैं कि इसके अंदर वर्ल्ड बैंक वापस से नेगोशिएट करेगा। तीन तरीके होते हैं यहाँ पे नेगोशिएशन के एक्चुअली के अंदर। ऑलराइट, तो ये तो मैंने आपको बता ही दिया है। और रटल जो हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है चेनाब रिवर के ऊपर है, है ना, 880 मेगावाट का है और किशन गंगा 330 मेगावाट का है, जो कि झेलम रिवर के ट्रिब्यूटरी के ऊपर देखने को मिलता है। इसी प्रकार से आर्टिकल जो इसका नाइन्थ है ट्रीटी के अंदर, वो सेटलमेंट की बात करता है, अगर कोई भी डिफरेंस या डिस्प्यूट है जो कि आपस में हो जाए तो। अब इसमें तीन तरीके होते हैं, या तो आप इंडस कमीशन जो है उसके थ्रू आप काम करके अपना रिजॉल्व कर लो। दूसरा होता है कि या तो आप वर्ल्ड बैंक के साथ में एक न्यूट्रल एक्सपर्ट है जो कि अपॉइंट कर लो, वो न्यूट्रल एक्सपर्ट क्या करेगा, एक राय है जो कि दे देगा। तीसरा क्या है कि आप क्या कर लो, परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्राज जो पीसीए है वहां पे चले जाओ, यानी कि कोर्ट के अंदर जाकर जो कि रिजॉल्व कर लो। तो ये तीन तरीके हैं। इंडिया का कहना है कि हमने पहले के दोनों तरीकों के ऊपर बात कर ली, नहीं बैठा तो हम लोग अभी तीसरा वाला है जो कि अपना रहे हैं। ठीक है, 2022 के अंदर भी नेगोशिएशन है जो कि हुई थी और उसके बाद में कुछ वापस डिस्कशन नहीं हुआ। अब देखते हैं वापस से क्या होगा। तो ये डिस्प्यूट रेजोल्यूशन प्रोसेस है जो कि इसके अंदर डिफाइन कर रखा है। ऑलराइट, उम्मीद करता हूं कि आपको पूरा मैटर समझ में आ गया होगा। आगे बात करते हैं पेज नंबर 10, यहाँ पे बात करेंगे चीता प्रोजेक्ट के अंदर दोस्तों 12 और बिग कैट्स है जो कि साउथ अफ्रीका से इंडिया लाई जा रही है, इसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा यहाँ पे उत्तराखंड के अंदर दोस्तों प्रोटेस्ट हो रहा है, एनटीपीसी गो बैक। पश्मीना शॉल जो है कश्मीर की बहुत ही फेमस है, जीआई टैग भी मिला हुआ है, वो फ्रेंच में जाके फ्रेंच ने उनको न्यू डिजाइन है जो कि क्या है वो यहाँ पे दिखाया गया है। ऑलराइट, चलिए तो हम लोग बात करेंगे चीता प्रोजेक्ट को लेकर। आप सभी को मालूम ही है चीता दोस्तों दुनिया के सबसे फास्टेस्ट एनिमल है और 80 से 120 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जो है ये भाग लेता है। सेकंड नंबर पे है दोस्तों आपका हिरन और तीसरे पे उसेन बोल्ट। पहले भी हम लोग इसके बारे में बात कर चुके हैं। ओके, तो just give me a second. ठीक है, ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या है कि इंडिया और साउथ अफ्रीका ने भी फाइनली एग्री किया है, एक लॉन्ग पेंडिंग एग्रीमेंट है दोनों देशों के बीच में, वो दो वो पूरा करेंगे। 12 चीता को ट्रांस, ट्रांसलोकेट करके इंडिया है जो कि भेजा जाएगा। अब यहाँ पे देखो ये प्रोजेक्ट जो है वो बहुत ही पुराना है। वैसे हमने बहुत सालों पहले जो है बात करी थी कि साउथ अफ्रीका से लेके आएंगे। अभी कुछ टाइम पहले नामीबिया से हमने कुछ चीते मंगाए थे। अब हम लोग कहाँ से मंगवा रहे हैं? साउथ अफ्रीका से जो कि मंगवा रहे हैं। कहाँ पर? लोकेशन सेम है, कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के अंदर। ऑलराइट, और नामीबिया से मोदी जी का बर्थडे था 16 या 17 सितंबर को, उस दिन है जो कि इसका आ, इन्होंने जो है वो केस से उनको बाहर निकाला था। ठीक है, बहुत ही पहले का प्रोजेक्ट है, नियर बाय नियर बाय मतलब बहुत सालों पहले, 10-20 साल पहले भी डिस्कशन हुआ था। और हम लोगों ने यहाँ पे जो बात करी है वो 12 चीता है जो कि हम लोग इनसे लेने वाले हैं एनुअली, हर साल हम लोग लेने वाले हैं। और कितने साल तक? नेक्स्ट नियर बाय 10 इयर्स तक जो है हम लोग इसको 12 चीता है जो कि वहां से इंडिया के अंदर मंगवाए जाएंगे। ठीक है, इस पूरे के पूरे आर्टिकल के अंदर इसी के बारे में चर्चा है जो कि करी गई है। आप देख सकते हो 8 तो पहले नामीबिया से और 12 साउथ अफ्रीका से, तो टोटल 20 चीता है जो कि हम लोग प्रोजेक्ट चीता के तहत लेके आ रहे हैं। कूनो नेशनल पार्क के अंदर यहाँ पे 600 हेक्टेयर का एरिया है, उसके फेंस्ड एनक्लोजर एरिया है जो कि चीता का घर माना जाएगा। और कैपेसिटी यहाँ पे 21 चीता की है जो कि देखने को मिलती है। लॉन्ग टर्म पॉपुलेशन में हम चाहते हैं कि इनकी पॉपुलेशन 50 से ज्यादा हो जाए। इससे पहले सिमिलर प्रोजेक्ट दोस्तों South Africa to Malawi, Mozambique यहाँ पर भी चल चुके हैं, है ना। ये लोग फ्यूचर के अंदर एशियाटिक लायन के साथ में भी स्पेस है जो कि शेयर कर सकते हैं, क्योंकि ये वो लोग कर रहे हैं, मतलब पहले भी लायन के साथ में इन्होंने जो बाकी जगह पे साउथ अफ्रीका में है ना, वहां पर नामीबिया में, तो ये लायन के साथ में अपनी जगह को शेयर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, यहाँ पे इनको जो थ्रेट है वो लेपर्ड की पॉपुलेशन से जरूर है, क्योंकि लेपर्ड भी दोस्तों चीता वाली जगह पे ही देखने को मिलेगा। Okay, one of the oldest big cat species है जो कि चीता को माना जाता है, और 8 मिलियन ईयर पहले तक के इनके सेंटर से जो कि देखने को मिलते हैं, है ना। अभी पूरी दुनिया में 7,500 के आसपास है, और मेजरली जो है ये अफ्रीकन चीता तो अफ्रीका में है, और एशियाटिक चीता आपको ईरान के अंदर है जो कि सिर्फ देखने को मिलेगा, हमारे यहाँ तो बिल्कुल भी नहीं है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट के अंदर चीता को वल्नरेबल में है क्योंकि 7,500 नंबर काफी अच्छा है। ऑलराइट, और लेकिन जो एशियाटिक है ये गायब हो चुके हैं, इसी वजह से इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड में डाला हुआ है। ग्लोबली दोस्तों 90% है जो कि लॉस्ट हो चुका है इनका हैबिटेट, 97%, 9% जो पहले इनकी रेंज हुआ करती थी उसी के अंदर है जो कि अभी ये लोग रह रहे हैं। नामीबिया का मैं आपको बता चुका हूं साढ़े सात सौ किलोमीटर स्क्वायर का एरिया है मध्य प्रदेश में, वहां पर इनको रिलीज किया गया फेज्ड मैनर के अंदर। आठ चीता जो है वो नामीबिया से रिलीज हुए थे, पांच फीमेल और तीन मेल है जो कि देखने को मिलते हैं। चार से छह साल की इनकी उम्र थी। बारह और है जो कि अभी लेके आने वाले हैं। नब्बे करोड़ का बजट है जो कि टोटल पांच साल के लिए प्रोजेक्ट चीता के तौर पे किया गया, तो है ना। हर दो से तीन केजी का मीट है जो कि हर दो से तीन दिन के अंदर है जो कि इनको दिया जाता है। आप देख रहे हो पॉपुलेशन सात हजार के आसपास थी, अभी साउथ अफ्रीका में भी साढ़े चार हजार के आसपास है जो कि देखने को मिलती है। ओके गाइज, और हमारे यहाँ पे नहीं दुनिया के और भी चौदह कंट्रीज के अंदर दोस्तों चीता है जो कि गायब हो गया था उन्नीस सौ चालीस के टाइम पे। अगर आप देखोगे मोरक्को में भी था, Israel, Iraq, Jordan, Oman, Kazakhstan, Pakistan, ये ज़्यादातर कंट्रीज दोस्तों जो गल्फ कंट्रीज है और जो हमारे कंट्रीज है ज़्यादातर वहाँ है जहाँ पे है ना शिकारी लोग बहुत हुआ करते थे, <laughs> जिनके शौक हुआ करते थे शिकार करने के, है ना। शायद उस टाइम पे थोड़ा एजुकेट किया जाता है इनको, इन लोगों को, राजा महाराजाओं को और ये जो भी शिकारी लोग थे, तो शायद अभी पॉपुलेशन बची रहती। अगर आप हमारे यहाँ पे भी देखोगे तो यहाँ पे हमारा लास्ट जो चीता स्पॉट किया गया था वो छत्तीसगढ़ में स्पॉट किया गया था, कोरिया डिस्ट्रिक्ट के अंदर नाइनटीन फोर्टी एट के अंदर, और इसको चार साल बाद में उन्नीस सौ बावन में डिक्लेयर कर दिया गया था कि अभी हमारे देश में नहीं बचे हैं। महाराजा रामानुज प्रताप सिंह, ये दोस्तों एक छोटा सा प्रिंसली स्टेट था छत्तीसगढ़ के अंदर। ये वो आदमी था जिसने लास्ट के तीन चीता हमारे देश के उड़ा दिए। यही वो रेस्पॉन्सिबल पर्सन है जिसकी वजह से अभी नब्बे करोड़ का कितने का बजट है, नब्बे करोड़ का बजट है जो कि लगाया गया है, अदरवाइज अभी रहते हैं हमारे यहाँ पे। रामानुज प्रताप सिंह, ओके, ये रूलर थे छत्तीसगढ़ के छोटे से प्रिंसली स्टेट के, इनके द्वारा तीन चीता है जो कि लास्ट में मार दिए गए। कूनो नेशनल पार्क में क्यों चुना गया है दोस्तों, कूनो क्यों है? क्योंकि देखो चीता और एशियाटिक लायन दोनों ही सेमी एरिड जो ग्रासलैंड है ना उसके हैबिटेट है। इनका जो हैबिटेट होता है वो छोटे छोटे घास वाले एरिया होता है, क्योंकि लॉन्ग भागना होता है इनको, है ना। तो गुजरात, राजस्थान और मध्य प्रदेश, ये तीन राज्य ऐसे हैं जहां पे इस प्रकार के ग्रासलैंड आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा रेनफॉल लिमिटेड है, टेम्परेचर भी लिमिटेड है, एल्टीट्यूड भी लिमिटेड है। तो कूनो जो है वो इस पूरे सिनेरियो को देखते हुए सबसे बेस्ट नेशनल पार्क है जो कि माना जाता है। डाइवर्स स्पीशीज भी यहाँ पे देखने को मिलती है, खाने पीने के लिए, इनके अटैक करने के लिए भी कई सारे जानवर और भी है, सांबर है, ची-, चीतल है और नीलगिरी है, ये सब आपको नीलगाय वीलगाय लंगूर वंगूर सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, इसीलिए इसको माना गया है। पता लगा कि चीता को ऐसी जगह पे डाल दिया जहां पे वो देख रहा है यार मेरे वाले अटैक कर, मेरे वाले जानवर कहाँ गए, वो उसको मिल ही नहीं रहे, तो बेचारा अटैक किसको करेगा, है ना। तो सेम उसको पता नहीं चलना चाहिए कि वो साउथ अफ्रीका में है कि इंडिया में है। ऐसा हैबिटेट है जो कि होना चाहिए, तभी वो सर्वाइव कर पाएगा, अदरवाइज वो बेचारा सर्वाइव कैसे कर पाएगा। वो देखेगा यार यहाँ तो कोई छोटे मोटे जानवर नजर ही नहीं आ रहे <laughs> किस पे अटैक करूँ, ओके। और हमेशा के हमेशा आप उनको खाना देने की जिम्मेदारी नहीं कर सकते क्योंकि बहुत बड़ा एरिया है, मिलते नहीं है वो, बहुत ही मुश्किल से मिलते हैं। <laughs> ठीक है, चलिए और पहला प्लान जो री इंट्रोड्यूस करने की बात करी गई थी ना, वो 1970 में करी गई थी। ओके, तब उस टाइम पे ईरान से हमारा नेगोशिएशन हो रहा था। ईरान तो चाह रहा था कि भाई हमें लायन दे दो, हम चाह रहे थे कि आप हमें चीता दे दो। तो इस तरीके से हम लोग नेगोशिएट करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया। ऑलराइट, कूनो नेशनल पार्क को 1981 में सेटल किया गया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के तौर पे। 2018 में नेशनल पार्क बनाए और खातियार गिर ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट यहाँ पे देखने को मिलते हैं, है ना। कूनो पलपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी दोस्तों इसी का ही आ, पार्ट है और बहुत ही इंपॉर्टेंट सेकंड होम है जो कि एशियाटिक लायन का माना जाता है। इनफैक्ट गिर में से दोस्तों इसी जगह में एशियाटिक लायन को भी सेटल करने की बात करी गई थी पहले। ओके, ये अफ्रीकन चीता है और ये आपका एशियाटिक चीता है। साइज के अंदर बाकी सब चीजों में एशियाटिक थोड़ा छोटा है कंपैरेटिवली अफ्रीका के। ओके, ये वल्नरेबल में है और ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड में है। 7000 के आसपास देखने को मिलते हैं अफ्रीकन, और ये वाले दोस्तों एशियाटिक इंडिया से गायब हो चुके हैं। ईरान में कोई 20-50 के आसपास है जो कि बचे हुए हैं, अदरवाइज और कहीं पर भी नहीं है। ऑलराइट, ये big seven, big seven big cat family है। ये सात जो है ना, ये कैट फैमिली के मेंबर्स हैं जिनको हम लोग जानते हैं लायन के तौर पे, टाइगर के तौर पे, जगुआर, चीता, लेपर्ड, स्नो लेपर्ड, ठीक है, कॉगोर और साथ में अपना चीता। चीता तो बता ही चुका हूं मैं आपको, ठीक है। प्यूमा व्यूमा ये सब इसी के ही जो है वो पार्ट होते हैं। ये सेवन बिग कैट फैमिली है जो कि माना जाता है इसको। ऑलराइट, ये सात है, है ना। चलिए आगे बात करते हैं पेज नंबर 11 की। यहां पे बात करेंगे हॉलोकॉस्ट मेमोरियल डे को लेकर, है ना। जस्टिफाई करना इंसान कोई भी कुछ भी जस्टिफाई कर सकता है, मतलब दुनिया में जस्टिफिकेशन का कोई अंत नहीं है, कोई कुछ भी बोल के कुछ भी जस्टिफाई कर सकता है। तो यहाँ पे अभी पुतिन साहब है जो कि खुद के अटैक को जस्टिफाई कर रहे हैं और रिलेट कर रहे हैं हॉलोकॉस्ट मेमोरियल डे से। आपको मालूम होगा हॉलोकॉस्ट मेमोरियल डे दोस्तों वो दिन था जब कई सारे लोगों को रेड आर्मी के द्वारा जर्मनी में बचाया गया था। नाजीज के द्वारा दोस्तों जूइश की हत्याएं करी जा रही थी, मतलब नियर बाय नियर बाय 50 से 60 लाख जूइश की हत्या कर दी गई थी नाजीज के द्वारा, है ना, जर्मनी के द्वारा, हिटलर के द्वारा, ये बोल के कि भाई हम लोग सुपीरियर हैं। जितने भी जूइश थे और माइनॉरिटीज थे उनका हॉलोकास्ट है जो कि किया गया था बहुत ही खराब तरीके से, मतलब बहुत ही पथेटिक कंडीशन में रखकर बच्चे से लेकर बूढ़े तक किसी को हिटलर के द्वारा नहीं छोड़ा गया था, है ना। और मैं हमेशा बोलता हूं ना कि आग लगती है तो सबके घर में लगती है, उसमें जब तेरा मेरा नहीं होता है। तो वही हिटलर के साथ में हुआ, बाद में वही जर्मनी के साथ में हुआ। जो जर्मनी ने किया उसी तरीके का हाल उसको सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में खुद को भी देखना पड़ा, उसके पार्टीशन हुए, उसको हरेसमेंट देखने को मिला, वर्ल्ड वॉर में हारे, पैसा भी देना पड़ा, एरिया भी चला गया, लोगों को भी बहुत हरेस बाद में हरेसमेंट झेलना पड़ा, हर कंट्री अपने हिसाब से अपना एरिया ले गया, बहुत हरेसमेंट देखने को मिला। ऑलराइट, तो जैसा हुआ ना, जैसे करनी वैसी बढ़नी, तो जर्मनी के साथ भी वैसा ही हुआ। अब यूक्रेन भी उसी अब क्या बोलते हैं, यूक्रेन के अंदर अटैक करके रशिया भी उसी राह के ऊपर पहुंच गया है। उस टाइम पे रेड आर्मी जो है सोवियत यूनियन की हुआ करती थी, उसने बचाया था लोगों को, है ना। और आज यही है जो कि यूक्रेन के अंदर लोगों के जीवन में सबसे बुरा टाइम लाने को रेस्पॉन्सिबल है। तो पुतिन ने जो है वो अपने आप को ही जो है वो डिफेंड किया हॉलोकास्ट मेमोरियल डे पे। हॉलोकास्ट मेमोरियल डे दोस्तों इंटरनेशनली मनाया जाता है 27 जनवरी को, क्योंकि इस दिन दोस्तों जो विक्टिम थे ना हॉलोकास्ट के, उनको याद के अंदर जो कि मनाया जाता है। ज्यूइश पॉपुलेशन की हत्या करी गई थी, काउंटलेस नंबर ऑफ माइनॉरिटीज को 1933 से 45 के बीच में मारा गया नाजी जर्मनी के द्वारा। फाइनल सोल्यूशन है जो कि उनके द्वारा ये बोला गया था माइनॉरिटीज को और ज्यूइश को पॉपुलेशन को खत्म करने को लेकर, है ना। हिटलर ने बहुत तगड़ा गेम खेला था। हिटलर ने वहां की पहले मीडिया खरीदी, उसके बाद में मूवीज, सॉन्ग, गाने, लोग, सेलिब्रिटी सबको चुप करवा दिया और हर जगह पे एक ही प्रोपेगेंडा फैलाया कि भाई हम लोग बेस्ट हैं, है ना, हम लोग मेजॉरिटी, हम लोग बेस्ट हैं और माइनॉरिटी जो है वो वो रिस्पेक्ट और इक्वलिटी जो है वो डिजर्व नहीं करते हैं। तो जनता तो फिर होती है किसी भी देश की उसी तरीके से जो लीडर बोलता है उसको फॉलो करती है विदाउट दिमाग लगाए, है ना। जब सब कुछ सारे अंतर तंत्र डेमोक्रेसी के सब खत्म हो जाते हैं तब फिर इसी तरीके से लोग बहकावे में आते हैं। उन्होंने उसका सपोर्ट करना चालू किया और उसके बाद में होलोकास्ट हो गया और उसके बाद में जर्मनी की भी हालत बहुत खराब हो गई। जर्मन लोगों को भी बहुत ज्यादा, जर्मन लोग भी बहुत ज्यादा मरे वर्ल्ड वॉर के टाइम पे। तो 27 जनवरी को दोस्तों इसी तरीके से ऑस्ट्रोविट्ज कंसंट्रेशन कैंप है जो कि लिबरेट लिबरेट किया गया था रेड आर्मी के द्वारा। ये रेड आर्मी 1918 में सोवियत यूनियन के द्वारा बनाई गई थी, उनके द्वारा ही किया गया था। यहाँ पे आप देख सकते हो 6 मिलियन जूइश की हत्या करी गई, 2/3 जो यूरोप के जूइश पॉपुलेशन थी वो खत्म कर दी गई नाजी के द्वारा और उनके साथ में जो मिलने वाले कोलैबोरेटर्स थे उनके द्वारा, ठीक है। चलिए, उस टाइम पे भी जो स्टूडेंट थे कई सारे, आ, उन्होंने काफ़ी मेहनत करी थी। काफ़ी लोग थे जिन्होंने, कई सारे स्टूडेंट यूनियन थी, कॉलेज के स्टूडेंट थे, उन्होंने बहुत कोशिश करी थी आ, हिटलर के बारे में बताने को लेकर। जैसे कि हमारे टाइम पे हमारे थे ना, क्या बोलते हैं, एचआरए के जो मेंबर थे हमारे सारे के सारे, भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद, तो उस ब्रिटिशर्स के टाइम पे जिस तरीके से वो लोग रिवोल्यूशनरी थे ना, वैसे ही हिटलर के टाइम पर भी आ, कुछ एक ग्रुप था स्टूडेंट का जिन्होंने बहुत काम किया था, बहुत मेहनत करी थी। लेकिन एंड ऑफ द डे इतनी बड़ी फोर्सेस से जीतना तो खैर पॉसिबल नहीं है। 2023 की जो थीम रखी गई है वो होम एंड बिलोंगिंग रखी गई है, ठीक है। Indian express की बात करें तो कल आप देख सकते हो कि कल मार्केट से 3.37 लाख करोड़ है जो कि वाइप आउट हो गए। मार्केट कैपिटलाइजेशन कल 60,000 के ऊपर था, वो गिरकर है जो कि नीचे की तरफ आ गया। तो काफी जनता का पैसा है जो कि क्रैश हो गया कल, और इसमें मेजरली नुकसान एलआईसी को भी कल बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है। वैसे अभी बात करेंगे इसके बारे में भी। तो सबसे पहले तो ग्रैंड एग्जिट के बारे में आप देख सकते हो, सानिया मिर्जा का लास्ट मैच था और कल इन्होंने फाइनल के अंदर ये थी। फाइनल में रोहन बोपन्ना के साथ में मिक्स डबल के अंदर इनका इवेंट था, तो फाइनल के अंदर ये हारी थी। सबमिट क्लैश था मेलबर्न ओपन के अंदर, तो यानी कि रनर अप है जो कि जाने से पहले भी रही। तो बहुत ही अमेजिंग करियर रहा। इंडिया के अंदर लड़कियों को टेनिस के अंदर ये बताना कि ये आपका करियर भी हो सकता है, उनके लिए बहुत बड़ी इंस्पिरेशन रही है। जैसे कि मैरी कॉम है, सानिया, पीवी सिंधु, सानिया मिर्जा, ये सब हमारी गर्ल्स के लिए देश में बहुत बड़ी इंस्पिरेशन का सोर्स है जो कि रही है। तो हैदराबाद से बिलोंग करती है और बॉम्बे में 15 नवंबर को उनका जन्म हुआ, ठीक है। 2023 में रिटायर हुई है, 2003 में इन्होंने अपना करियर स्टार्ट हुआ था, तो 20 साल का इनका करियर है जो कि रहा है। सेंट मैरी कॉलेज से पास आउट है। उसके अलावा करियर टाइटल जो है इन्होंने एक जीता, 62% मैचेस जीते हैं और हाईएस्ट रैंकिंग 27 भी सिंगल्स के अंदर तो 27 रैंक है जो कि रही है। और अगर मैं डबल्स में, मिक्स डबल में बात करूं तो ये प्रो रही है अपने लेवल में, मिक्स्ड डबल्स में और डबल्स के अंदर आप देख सकते हो कई सारे ग्रैंड स्लैम है जो कि इन्होंने जीते हैं। टोटल मिला के 4 4 8 9 ग्रैंड स्लैम है। ओलंपिक गेम्स के अंदर भी एक राउंड में किया, डबल्स के अंदर भी काफी अमेजिंग परफॉर्मेंस रही है ना। डबल्स के अंदर भी ये सिंगल्स के रिजल्ट है और ये डबल्स के रिजल्ट है। डबल इन्होंने 4 बार जीता है, ठीक है, डबल्स इन्होंने 4 बार जीता। इसके अलावा मिक्स डबल्स भी जीते हैं। ये तो राउंड है कि कौन से कहां तक कौन से राउंड में सिंगल्स के अंदर ये पहुंची है, ठीक है। इस मिक्स डबल्स में करियर टाइटल 3 है जो कि ये जीत चुकी है और सेमीफाइनल ओलंपिक के अंदर भी पहुंची थी, ठीक है गाइस, सानिया मिर्जा। ऑलराइट, आगे बात करते हैं। कल रहा ब्लैक फ्राइडे दोस्तों, अडानी के स्टॉक के लिए भी और इन्वेस्टर्स के लिए भी। जिन जिन लोगों ने पैसा लगा रखा था, बहुत पैसा है जो कि डूब गया। मतलब कल बहुत सारे एंटरप्राइजेस का 16%, 18% है ना, 13%, अंबुजा सीमेंट का 17% डाउनफॉल है जो कि देखने को मिला। इसके अंदर दोस्तों एलआईसी को भी 16,000 करोड़ का दोस्तों का नुकसान है जो कि देखने को मिला, क्योंकि एलआईसी ने भी काफी पैसा है जो कि अडानी के अंदर इन्वेस्ट कर रखा था, ठीक है गाइस। इसके अलावा जो एफपीओ आया था है ना, वो भी किसी ने नहीं खरीदा। कल एफपीओ आया था। एफपीओ का मतलब होता है फॉलो ऑन पब्लिक ऑफरिंग। ये समझना पेपर में आ सकता है बैंक के एग्जाम में। फॉलो ऑन पब्लिक ऑफरिंग क्या होती है कि जब आप इन्वेस्टर्स को आईपीओ आने के बाद में वापस से जब शेयर एलोकेट करते हो तो उसको एफपीओ कहते हैं, पैसा रेस करने के लिए। फॉलो ऑन पब्लिक ऑफरिंग इसको कहा जाता है, ठीक है। तो ये आपसे फुल फॉर्म के तौर पे पेपर में या इसके मतलब के तौर पे बैंक के एग्जाम में पूछा जाएगा, क्योंकि ये अभी वर्ड काफी फेमस हो चुका है। ऑलराइट, टाटास को दोस्तों एक साल हो चुके हैं एयर इंडिया को, एक साल के अंदर परफॉर्मेंस जो है वो काफी अमेजिंग रही कंपैरेटिवली जो कि एयर इंडिया की पहले थी। तो यहाँ पे जो सीईओ है कैम्बेल, उन्होंने भी यही बात बोली, यहाँ पे देख सकते हो 27% ऑपरेटिंग एयरक्राफ्ट है जो कि इंक्रीज हो गए, एवरेज डेली फ्लाइट 30% इंक्रीज करी है, इंटरनेशनल 63%, एवरेज डेली रेवेन्यू जो है वो डबल कर दिया गया और अभी इन्होंने 600 और एयरक्राफ्ट का ऑर्डर है जो कि दिया है। ओके, फ्रीक्वेंसी भी 81% बढ़ा दी है।
और ऑन टाइम परफॉर्मेंस जो कि पहले 70% थी उसको बढ़ा के 90% है जो कि इनके द्वारा कर दिया गया। देखते हैं आने वाले दिनों के अंदर एयर इंडिया क्या कम्पीट कर पाएगी। अभी तो इनके ऊपर पेनल्टी पे पेनल्टी लगी जा रही है। ओके, डीजी, डीजीसीए ने काफी पेनल्टी लगाई है अभी तो। आगे बात करते हैं ओपन मार्केट सेल स्कीम को लेकर। तो रिसेंटली देखो एफसीआई जो है ना हमारे यहाँ पे फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, उसने 30 एलएमटी ओके जो वीट है ना वो अपने पूल में से निकाल के ऑक्शन करने के लिए बोला है। ओपन मार्केट सेल स्कीम है जो कि इसको कहते हैं। तो स्टेट गवर्नमेंट और यूटीज क्या कर सकती है, इस ई ऑक्शन के द्वारा इसको खरीद सकती है। तो एफसीआई क्या करता है, जो भी सरप्लस में एक्स्ट्रा जो उसके पास में गेहूं होते हैं, चा, चावल होते हैं ना, वो एक फिक्स प्राइस के ऊपर ओपन मार्केट में उसको सेल करता है ताकि मार्केट के अंदर सप्लाई जो है वो बनी रहे और हाई प्राइसेस जो है वो नहीं हो, है ना, और वो एक्स्ट्रा होता है एक्चुअली। तो एफसीआई इसको वीकली कंडक्ट करता है ऑक्शन को प्लेटफॉर्म पे, जो इनका एनसीडीईएक्स है, national commodity and derivative exchange limited. तो इस प्लेटफॉर्म के ऊपर जो है ये वीकली ऑक्शन है जो कि करवाए जाते हैं। ऑलराइट, ध्यान रखिएगा। तो ये national commodity and derivative exchange limited जो है ये इंडिया का ऑनलाइन कमोडिटी और डेरिवेटिव एक्सचेंज है जो कि इंडिया बेस्ड है। ओनरशिप इसकी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की है, मुंबई में हेडक्वार्टर है, 2003 के अंदर इसको बनाया गया था। अरुण है जो कि अभी इसके एमडी एंड सीईओ है। एफसीआई आपको मालूम है गवर्नमेंट ओन कॉर्पोरेशन है जो कि फूड सिक्योरिटी को मैनेज करती है। हमारे देश के जवानों को, हमारे देश के आ, सरकारी कर्मचारियों को, हमारे देश के जो गरीब तबका है उन सबको फूड की कमी नहीं हो, ये ध्यान रखने की जिम्मेदारी एफसीआई की होती है, है ना। एफसीआई क्या करता है, खरीदता है और अपने पास में रखता है। दिसंबर का वन लाइनर करेंगे यार, संडे को करते हैं, परसों है ना, कल है ना संडे, कल करते हैं। ध्यान ही नहीं रहा इस बार, टाइम निकल गया पूरा। दिसंबर और जनवरी का एक साथ ही करवा दूंगा, एक काम करते हैं अगले वीक करते हैं, दिसंबर और जनवरी दोनों का वन लाइनर एक साथ करवा दूंगा, ठीक है। चलिए, तो बफर स्टॉक है जो कि हमेशा एफसीआई मेंटेन रखता है ताकि देश में कभी भी फूड को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, ठीक है। और इन्हीं के द्वारा एक फूड सिक्योरिटी एक्ट का ध्यान रखा जाता है, 2013 के अंदर आया था। एफसीआई की बात करें 1965 में बनाया गया, दिल्ली में हेडक्वार्टर, 21,000 कर्मचारी काम करते हैं। ओके, 5 लोकेशन पे जोनल ऑफिस आपको देखने को मिलता है। उसी प्रकार से फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 में आया था। इसमें यह था कि कोई भी हमारे यहाँ पे जो गरीब तबका है, है ना, 75% जो रूरल पॉपुलेशन है और 50% जो अर्बन पॉपुलेशन है उसको सब्सिडाइज फूड है जो कि मिलता रहे। टोटल मिला के 67% देश की जो पॉपुलेशन है उनको सब्सिडाइज फूड है जो कि दिया जाता है। 5 KG food grain per person per month, तीन रुपये दो रुपये पर एक रुपये में पर केजी, जिसमें 3 रुपये में राइस है, 2 रुपये में गेहूं और 1 रुपये में आपके कोर्स ग्रेन है जो कि दिए जाते हैं, है ना। अंत्योदय कार्ड वाले जो लोग हैं उनको 35 केजी का पर मंथ है जो कि हाउस होल्ड को मिलता है। मील और मटर्निटी बेनिफिट छह हज़ार रुपये प्रेग्नेंट वुमेन और लैक्टेटिंग मदर को मिलता है, मील चौदह साल तक के बच्चों को स्कूल में। ओके, तो ये सारे बेनिफिट है जो कि दिए जाते हैं। चलिए आगे बात करते हैं autonomy at panchayat level. Recently दोस्तों क्या हो गया कि तेलंगाना के अंदर एक ग्राम पंचायत के एक वो थे सरपंच, उन्होंने आत्महत्या कर ली। उनका ये कहना था कि उनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस जो कि फाइनेंशियल देखने को मिले हैं। तो पंचायत लेवल के ऊपर भी दोस्तों कई सारे चैलेंजेस हैं जिसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। आ, ऐसा होता है कि बोलने में होता है कि सरपंच का जो है वो दो करोड़ का आप, आ, उसके पास में काम होता है, चार करोड़ रुपए का उसका आ, सरपंच के पास में एक स्टॉक होता है जिसको वो गांव में डेवलपमेंट के लिए काम में ले सकता है, लेकिन मिलता नहीं है वो पैसा, है ना। ये अपने आप में बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो फंडिंग इश्यू उसको मिलना प्रॉब्लम है, उसको कितनी ज़्यादा इंडिपेंडेंस मिली है पंचायत लेवल पे काम करने की, जो पैसा अटका हुआ है वो कितने टाइम में डिस्पर्स हो रहा है, डबल ऑथराइजेशन की प्रॉब्लम, साथ में कंट्रोल, पॉलिटिकल सुपरविजन, ऐसे कई सारे इश्यूज हैं जो कि आज के टाइम पे पंचायत के अंदर देखने को मिलते हैं। तो वही यहाँ पे हाईलाइट है जो कि किया गया है। इनफैक्ट जो सिक्स रिपोर्ट थी सेकंड एडीआर की, है ना, ए, एआरसी की, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन की, उसके अंदर भी मोर ऑटोनॉमी के बारे में बात है जो कि पंचायत लेवल पे करी गई थी। आगे बात करते हैं कूनो, कूनो वाइल्ड जो अपने सेंचुरी है कूनो नेशनल पार्क, वहां पर एक चीता को दोस्तों एक इन्फेक्शन हो गया, इसको बोलते हैं हेपाटो, हेप्टोरेनल इन्फेक्शन। तो ये हेप्टोरेनल इन्फेक्शन क्या है? रेनल का मतलब तो आप समझते होंगे किडनी। तो जब आपकी किडनी काम नहीं करती है अच्छी तरीके से तो लिवर के ऊपर ज्यादा ओवरलोड होता है। तो इसी प्रॉब्लम को दोस्तों क्या कहते हैं, हेप्टो, हेपेटोरेनल इन्फेक्शन है जो कि कहते हैं। तो ये रिसेंटली दोस्तों किडनी फेलियर होने की वजह से पुअर फंक्शनिंग जो लिवर की होती है वो एक चीता के अंदर है जो कि आठ में से देखने को मिला। ऑलराइट, तो आठ चीता है जो कि साउथ ऑफ नामीबिया से जो है वो कूनो के अंदर लेके आए थे, उसमें से एक के अंदर ये प्रॉब्लम है जो कि पाई गई। आगे बात करते हैं, हलवा सेरेमनी रिसेंटली हुई है दोस्तों, आप देख सकते हो हलवा है जो कि डिस्ट्रीब्यूट किया गया। तो ये एक प्रथा है दोस्तों जो कि जब बजट प्रिपेयर किया जाता है तो उससे पहले एक फरवरी 2023 को बजट प्रिपेयर होता है, उससे पहले ही हलवा सेरेमनी है जो कि होती है। इसका मतलब होता है बिगिनिंग ऑफ द बजट, तो बजट की शुरुआत यहाँ से होने की स्टार्टिंग है जो कि हो चुकी होती है। ओके, तो तेईस चौबीस का बजट है जो कि रिसेंटली पेश किया जाएगा। ये कस्टम है ट्रेडिशनल, जिसमें हलवा प्रिपेयर किया जाता है सभी ऑफिशियल्स को, सभी स्टाफ मेंबर को जिन्होंने बजट के अंदर कंट्रीब्यूशन किया है उन सबको हलवा खिलाया जाता है। और एक लॉक इन पीरियड भी होता है। इस टाइम से दोस्तों कोई भी ऑफिशियल नॉर्थ ब्लॉक के बाहर नहीं जा सकता, क्योंकि बजट के ऊपर काम हो रहा होता है, तो पहले से कोई भी चीज बाहर नहीं आए, इसीलिए सबको लॉक इन पीरियड में रखा जाता है सारे के सारे ऑफिशियल्स को। ऑलराइट, आज के टाइम पे एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी जो कि है टेक नेक सिंड्रोम।
नाम से समझ में आ गया होगा टेक नेक, यानी टेक्नोलॉजी की वजह से जो नेक के अंदर डाउनफॉल आया है उसको सिंड्रोम है दोस्तों जो कि बताया। आज के टाइम पे बहुत सारे लोगों की नेक की प्रॉब्लम बढ़ गई है। क्यों? क्योंकि पूरे दिन दोस्तों इस तरीके से वो चलते हैं। एक ज़माने में हम लोग ऐसे चला करते थे, फिर मोबाइल फ़ोन बढ़ते गए तो ऐसे हो गए, इंटरनेट बढ़ता गया तो अब ऐसे हो गई है गर्दन, तो अब ऐसे की तरफ चलते हैं। तो ये जो गर्दन का जो एंगल जो धीरे धीरे नीचे होता जा रहा है, ओके, इसी को ही टेक नेक सिंड्रोम है जो कि बताया गया है। ये नई एक फिजिकल कंडीशन है जो कि प्रॉब्लम जो कि आज के टाइम पे लोगों को देखने को मिली है। इसमें आपकी जो स्पाइनल प्रॉब्लम देखने को मिलती है, सर्वाइकल जो स्पाइनल डिग्री डिजनरेशन है जो कि देखने को मिलता है, क्योंकि फ्रिक्वेंटली आप नीचे देखते हो। एक तो होता है ऐसे देखना, जीरो डिग्री पे आप ऐसे देख रहे हो, ऐसे कौन देखता है? देखता है कोई ऐसे मोबाइल फोन? नहीं देखता है। ऐसे भी नहीं देखते हैं। नॉर्मली ये वाला एंगल होता है, ठीक है। अब आप में से कई लोगों की आंखों की समस्या हो तो ये भी हो सकता है। अब अगर आप ये वाला एंगल देखोगे तो 30% डाउनफॉल देखने को मिलेगा आपको यहाँ पे, आपके एलिवेशन के अंदर, आपके एक बेसिक स्ट्रक्चर जो ह्यूमन का होता है उसके अंदर। पहले किसी जमाने में इंसान ऐसे से ऐसे से ऐसे हुआ, पहले इंसान ऐसे तो था, वो ऐसे करते करते सीधा हुआ। अभी इंसान वापस से पीछे की तरफ जा रहा है, वो वापस नीचे की तरफ जा रहा है। समझ गए मेरी बात? ठीक है। तो पहले इंसान टेढ़ा था, ऐसे होते होते सीधा हुआ, अब सीधे से वापस नीचे की तरफ जा रहा है। तो आप ये देख सकते हो इतना वेट है जो कि आपका एक्स्ट्रा पड़ता है आपकी नेक के ऊपर। जैसे जैसे आपका एंगल कम होता जाएगा, बढ़ता जाएगा ना आपका एंगल, वैसे वैसे आपकी बॉडी के पॉस्चर का जो वेट है वो आपकी गर्दन पे बढ़ता जाएगा। इसी को ये सिंड्रोम है, टेक नेक सिंड्रोम है जो कि कहा गया है, ठीक है। आप ये देखो 60 डिग्री। अब यही तरीका होता है मोबाइल देखने का। मोबाइल को आप ऊपर तो लेके जाते नहीं हो, <laughs> ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं डेली के पांच वोकैबुलरी का। प्रिकैरियस का मतलब होता है कोई भी चीज जो बहुत ही खतरनाक होती है। पैरेलियस इसका बहुत अच्छा वर्ड है, ध्यान रखिएगा। क्वाटिडियन का मतलब होता है जो डे टू डे वर्क होते हैं, यूजुअल वर्क होते हैं, उसको कहते हैं, है ना। ओबिक्विटस भी बहुत अच्छा वर्ड है, ये भी बहुत अच्छा वर्ड है। चक का मतलब है शॉर्ट डल साउंड, जो छोटा सा साउंड होता है उसको कहते हैं। स्लैक का मतलब होता है जो बहुत ही सुस्त होता है उसको कहते हैं। और गॉज का मतलब होता है किसी भी चीज को नापना, एस्टिमेट करना। साथ में करंट अफेयर का कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे एक साल का करंट अफेयर मैं आपको 22 और 23 का करवा रहा हूं। एसएससी के सारे कोर्सेज class24 पे अवेलेबल है, केवीएस का अवेलेबल है, ईओआरओ का अवेलेबल है। साथ में एएलपी के एग्जाम अगर आप दे रहे हो तो साइंस और बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग के कोर्स अवेलेबल है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप कोई असिस्टेंट प्रोफेसर सेट का या यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हो तो आप जेआरएफ अड्डा एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो, यहाँ पे आपको सारे कोर्सेज मिल जाएंगे। आपको class24 ऐप डाउनलोड करनी है, प्रिपरेशन पे जाना है और यहाँ पे आप सारे स्टेप आप देख सकते हो, यहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है गाइस। तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। पहला सवाल है आज का आपका पद्मा अवार्ड को लेकर। पद्मा अवार्ड दोस्तों, पद्मा का अवार्ड एक कमेटी बनती है, उनके द्वारा रिकमेंडेशन दिया जाता है, बिल्कुल सही बात है। सेल्फ नॉमिनेशन भी कर सकते हो आप, खुद चाहो तो खुद को भी नॉमिनेट कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, कर लो नॉमिनेट में क्या है, ये भी सही है।
टाइटल दोस्तों ये नहीं है, ये ऑनर है, ये बात भी सही है। तो आपके वन, टू और थ्री ये तीनों आपका सही स्टेटमेंट है, यहाँ पे ऑप्शन गलत है, है ना। सोलेदार दोस्तों एक प्लेस है जो कि रिसेंटली यूक्रेन में दोस्तों न्यूज में आई थी, क्योंकि रशिया ने यहाँ पे अटैक करके इसको अपने एरिया में मिलाया। यूक्रेन का कहना है कि ऐसा नहीं हुआ, इसीलिए ये वर्ड फेमस हुआ। ओके, मॉन्यूमेंट मित्रा स्कीम के बारे में बात करें, सेंट्रल के द्वारा दोस्तों ये स्कीम लॉन्च करी गई, बिल्कुल सही बात है। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा इसकी शुरुआत करी गई, ये गलत है। आपको याद होगा कल मैंने बताया था कि मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के द्वारा स्टार्टिंग करी गई थी, कल्चर को बाद में ट्रांसफर करी गई। तो बी गलत, यानी कि ये गलत, ये गलत, पहला सही है, यानी कि वन और थर्ड आपका यहाँ पे सही आंसर हो गया। ठीक है, चलिए यूथेनेशिया जो की बात करें तो इंडिया में एक्टिव और पैसिव दोनों ही परमिटेड है, नहीं है ना हमारे यहाँ पे एक्टिव, तो यानी कि ये गलत, ये गलत, पहला वाला बिल्कुल सही है, तो यानी कि आंसर हो गया वन आपका। ठीक है, तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। फूड सिक्योरिटी एक्ट वाला भी देख लेते हैं, 2018 में क्वेश्चन आ चुका है। तो ये सिर्फ बीपीएल वाले फैमिलीज को ही मिलता है, सही बात है क्या? बीपीएल के अलावा भी और भी कई सारी कैटेगरीज होती है, उनको भी मिलता है। तो आपका पहला सही है, इसका मतलब ये गलत, ये गलत हो गया। जो एल सबसे बुजुर्ग महिला होती है घर में, वही इसके अंदर हेड मानी जाती है, ये बात भी सही है। तो वन और टू आपका बिल्कुल सही जवाब हो गया। ठीक है, इस तरीके से आप आंसर निकाल सकते हैं। तीसरा वाला पढ़ने की भी जरूरत नहीं पड़ी। ठीक है, सेकंड होगा क्या इसमें, करेक्ट पूछा गया है क्या? हाँ, बीपीएल वाली फैमिलीज तो खैर मिलता ही है, उसके अंदर भी कैटेगराइजेशन होती है, कैटेगराइजेशन होती है, अंत्योदय अलग होता है, अलग अलग प्रकार के कार्ड होते हैं। हाँ तो बिल्कुल सही है। ठीक है, तो इसके अंदर सिर्फ बीपीएल के बारे में बात करी गई है, बीपीएल के अलावा और भी कई सारी कैटेगरीज होती है, उनको भी ये मिलता है। तो आपका ये गलत है, और ये वाला तो गलत है ही है, ये वाला सही है एक, तो इसलिए बी आपका सही आंसर है। यहाँ पे 1600 कैलोरीज का नहीं है, है ना, 6000 रुपये पर, पर मंथ है जो कि इनके अंदर हेल्प है जो कि उनको मिलती है। तो फर्स्ट गलत हो गया, थर्ड गलत हो गया, सेकंड यहाँ पे बिल्कुल सही है। ठीक है, ठीक है, इस तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। PDF के लिए आप class24 एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा, सारे कोर्सेज और PDF आपको वहां पे मिल जाएंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you everyone, good bye and have a nice day.